हेलो एवरीवन, आज पढ़ेंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो करंट, करंट तो समझते ही है और इलेक्ट्रिसिटी भी समझते हैं, है ना भाई। तो ये करंट इलेक्ट्रिसिटी में क्या पढ़ना है? करंट समझते हैं अपन लोग, कर, इलेक्ट्रिसिटी वही करंट, विद्युत धारा। इसमें जैसे वाटर करंट होता है ना, वाटर करंट, तो वाटर करंट में कौन फ्लो कर रहा होता है? वाटर फ्लो कर रहा होता है। और अगर वाटर फ्लो ना करे तो, तो फिर वाटर करंट नहीं है। तो फ्लोइंग वाटर को हम लोग बोलते हैं वाटर करंट, ठीक है। तो जब अच्छा अच्छा, तो फिर इलेक्ट्रिक करंट में क्या फ्लो करता है जी? इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करती है। कौन सी सिटी है? इलेक्ट्रिक करंट में कौन फ्लो करता है? चार्ज फ्लो करता है, इलेक्ट्रिक चार्ज। नाम सुना है आपने चार्ज का? कितने तरह के चार्ज होते हैं? दो तरह के चार्ज होते हैं, पॉजिटिव होता है और नेगेटिव होता है, है ना। चार्ज दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं होते। पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज नहीं होते। चार्ज दो तरह के होते हैं, एक चार्ज होता है इलेक्ट्रॉनिक चार्ज। इलेक्ट्रॉनिक चार्ज मतलब on electron, charge on electron. जो इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है उसे हम कह देते हैं electronic charge, charge of electron. और दूसरा कौन सा होता है? Protonic charge. प्रोटॉन का नाम सुना है कि नहीं? कहां मिलता है प्रोटॉन? न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। सबसे ज्यादा क्या है दुनिया में? यही है प्रोटॉन, है कि नहीं? हाँ जी, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाँ। प्रोटॉन मतलब हाइड्रोजन ही तो हुआ। हाँ, सबसे ज्यादा मैटर इसी फॉर्म में है, प्रोटॉनिक फॉर्म में, ठीक है। तो अभी प्रोटॉन पर जो चार्ज होता है उसे हम कहते हैं प्रोटॉनिक चार्ज। और ये क्या है? चार्ज ऑफ प्रोटॉन है। अब चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन को लोगों ने कहा कि यार ऐसे काम चलेगा नहीं, ये प्रोटॉनिक इलेक्ट्रॉनिक, और मैथमेटिशियंस को तो they don't like words, they like symbols, है ना। और जितने भी फिजिसिस्ट हैं दे आर फर्स्ट मैथमेटिशियन. तो उन्होंने कहा इसको आप क्या करो, इसको आप नेगेटिव से शो करो और इसको पॉजिटिव से शो करो। अब कितना बढ़िया है, है ना। तो अभी हमने जैसे इलेक्ट्रॉनिक चार्ज को हम लिख देते हैं माइनस ई से और प्रोटॉनिक चार्ज को लिख देते हैं प्लस ई से। इसका क्या मतलब है?
इसका मतलब अगर हमारे दुनिया के लोगों ने, साइंटिस्ट ने इलेक्ट्रॉनिक चार्ज को प्लस लिया होता और प्रोटॉनिक चार्ज को नेगेटिव लिया होता तो भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं था। ये दो डिफरेंट नेचर चार्ज के शो करता है। कौन? ये साइन, चिन्ह, प्लस माइनस, ये क्या शो करता है? नेचर ऑफ चार्ज। ठीक है, ये एक डिफरेंट नेचर का है, डिफरेंट नेचर का है। अब होता क्या है कि इसमें बड़ा अजीब सा देखा गया कि अगर एक इलेक्ट्रॉन को एक प्रोटॉन के साथ रख दिया जाए तो जो ओवरऑल चार्ज की प्रॉपर्टी है वो शो नहीं करते। तो उन्होंने कहा ये ई ई कर दो, मैग्नीट्यूड सेम है, नेचर अपोजिट है, जब ये मिलेंगे तो ऐसे बिहेव करेंगे जैसे चार्ज है ही नहीं। ठीक है जी, ये नहीं पढ़ना है हमको। हमको क्या पढ़ना है? देखिए क्या है कि हमको पढ़ना वाटर के बारे में है। जैसे मान लो तो वाटर के बारे में दो एस्पेक्ट आएंगे, एक आप रिवर की स्टडी कर रहे हो और दूसरी आप पॉन्ड की स्टडी कर रहे हो। हमें इस समय रिवर की स्टडी करनी है। इसका क्या मतलब हुआ? We are not concerned about stationary charge property, here we are concerned about flowing charge property, है ना। तो जब चार्ज फ्लो करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? जब चार्ज एक जगह से दूसरी जगह जा रहा होता है तो जाते हुए चार्ज को हम डिफाइन करते हैं। जैसे मैंने कहा कि मेरे पास एक ये वायर है, कौन है जी? वायर है, ऐसे मोड़ ले वायर को। अभी मैंने क्या किया, इस वायर को, मोटे वायर को मैंने क्या किया जी, ऐसे करके, मेरे को पसंद नहीं आ रही है ये बिल्कुल। अभी मेरे पास वायर है, वायर ही है मेरे पास, तो मेरे पास तो वायर ही, मोटा वायर है, तो मोटा वायर है। अब मैंने क्या किया, इसको एक पतले वायर से कनेक्ट किया, यहां पर मैंने क्या किया, एक लगा दिया, कौन कोई लगा दे हो, क्या लगा दूं, हाँ जी, बल्ब लगा दिया जाए, हाँ जी, ये मैंने एक बल्ब लगा दिया। अब ये यहां पर मैंने कहा एक बैटरी से इसको जोड़ दिया, यहां पर लगा दिया एक स्विच। इस तरह की चीजें आपने अपने जीवन में देखी होंगी कई बार, है ना। तो ये कौन है जी, इसका नाम क्या है? बैटरी। इसका नाम क्या है जी? स्विच। और ये कौन है? ये बल्ब है। और ये कौन है? थिक वायर है कोई।
समझ रहे हैं ना बात को? अभी हमने नोटिस किया कि अगर हम स्विच को क्लोज करेंगे, स्विच क्लोज करेंगे मतलब स्विच क्लोज्ड का मतलब, स्विच क्लोज्ड का मतलब स्विच्ड ऑन, स्विच क्लोज करेंगे मतलब स्विच्ड ऑन, ये एक ही बात है दोनों। इसको क्लोज करेंगे तो ऑन हो जाएगा ना सर्किट, अरे इसको बंद करोगे तो ये करंट फ्लो करने लगेगी पूरे सर्किट में। तो स्विच क्लोज करने का मतलब होता है, हाँ हिंदी में हम लोग कई बार गलत बोल देते हैं कि स्विच बंद करो, स्विच बंद करो, स्विच। हम लोग कभी नहीं बोलते स्विच बंद करो, हम लोग बल्ब बंद करो, ट्यूबलाइट बंद करो, फैन बंद करो, सब बंद करा देते हैं, है ना। और फिर हमारे दिमाग में उसका परसेप्शन जाता है कि स्विच क्लोज कर रहे हैं। स्विच क्लोज नहीं कर रहे, स्विच ऑफ कर रहे हैं। स्विच ऑफ करने का मतलब स्विच ओपन, स्विच ऑन मतलब स्विच ऑफ। स्विच क्लोज किया, इसको क्लोज किया तो स्विच ऑन हो जाएगा ये, तो ये बल्ब जलेगा। और अगर मैंने कहा कि स्विच को ओपन करो, स्विच ओपन, तो अभी आप बोलोगे ये क्या हो गया, स्विच्ड ऑफ। ये दोनों एक ही बात है, ये दोनों एक ही बात है, ये बात ध्यान रखना, इसी में कंफ्यूज आते रहते हैं कि भाई साहब कहना क्या चाह रहे हैं आप, ठीक है। अच्छा अभी देखो होता क्या है, जैसे ही आपने यहां पर स्विच को क्लोज किया तो अभी आपको पता है कि यहां पर ये बल्ब जलेगा। ये बल्ब क्यों जला? तो अभी क्या होता है कि यहां से ऐसे पूरे सर्किट में कुछ चार्ज फ्लो कर रहा होगा, नहीं? अब कौन सा चार्ज फ्लो करता है? इलेक्ट्रॉन। तो अभी ये जो छोटी वाली प्लेट होती है, इस पर आपने देखा होगा बैटरी में, अगर आपने सेल देखा है, बैटरी सेल कुछ इस तरह का होता है, है ना। ये वाला टर्मिनल होता है इसका पॉजिटिव और ये वाला टर्मिनल होता है निगेटिव। इसका सिंबॉलिक डायग्राम हम यहां ऐसे बनाते हैं। तो जो छोटी वाली पट्टी होती है उसको हम लिखते हैं माइनस और जो बड़ी वाली पट्टी होती है उसको हम दिखाते हैं प्लस। घबराने की कोई बात नहीं। अब यहां से इलेक्ट्रॉन चलते हैं और पूरे में घूम के ऐसे जब आते हैं तो यहां ये बल्ब जलने लगता है, ग्लो करने लगता है। हो क्या रहा है? हम कहते हैं इसमें करंट फ्लो कर रही है, कहते हैं कि नहीं? अब करंट का मतलब क्या हुआ? करंट का मतलब हुआ फ्लो ऑफ चार्ज, है ना। अब फ्लो ऑफ चार्ज का मतलब अगर करंट है तो ज्यादा करंट और कम करंट का मतलब क्या हुआ? ज्यादा चार्ज फ्लो करेगा तो ज्यादा करंट, कम चार्ज फ्लो करेगा तो कम करंट। अगर मैंने कहा ज्यादा चार्ज तेजी से फ्लो कर गया तो तो हमने कहा ये सब नहीं चलेगा, ये बकवास मत करो, ये फालतू की बातें, ज्यादा चार्ज ज्यादा कम चार्ज, ऐसे नहीं, प्रॉपरली डिफाइन करो करंट को, है ना भाई। चार्ज का फ्लो करना करंट है, तो हमने कहा चार्ज का फ्लो करना तो करंट है, लेकिन अब उसको क्वांटिफाई तो करो कि कितनी करंट। तो चार्ज को आप किस चीज में नापते हो, उसका यूनिट क्या है चार्ज का? चार्ज का यूनिट बताओ, है जी, चार्ज का यूनिट क्या होता है? क्यूलम। सी स्पेलिंग बताओ, लास्ट का बी छोड़ो बे, एल यू एम बी, पक्का? इसमें तो मुझे बड़ा खतरनाक, पक्का पक्का, मेरे को इसमें सिर्फ सी याद रहता है और बी याद रहता है, बाकी का मैं ऐसे खट खट खट, जब कभी मेरे को ऐसे मौका नहीं मिलता मैं ऐसे, बी हो गया कूलाम। ठीक है, आप <clears throat> समझ रहे हैं। हाँ एल ओ है, तुमने इतना पक्का कर दिया था वो मिट नहीं रहा, एल ओ एम बी। चलिए ठीक है, ठीक है, सुनो, ये चार्ज का यूनिट क्या है? कूलाम। तो अभी भाई, अभी वन कूलाम का मतलब क्या? अब मैं आज स्पेलिंग याद करके रहूँगा, लॉम। एक कूलाम का मतलब क्या, कितना चार्ज? एक कूलाम का मतलब कितना चार्ज? मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये आपको मैंने कहा मान लो एन इलेक्ट्रॉन्स चार्ज, कितने इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज? एन इलेक्ट्रॉन का चार्ज मान लो एक कूलाम के बराबर है। और मैं आपको एक बात बता दूँ, वन इलेक्ट्रॉनिक चार्ज की वैल्यू होती है कितनी होती है, किसी को पता है क्या? 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. समझ गए बात को? तो अभी अगर एक इलेक्ट्रॉनिक चार्ज की वैल्यू इतने कूलाम के बराबर है, तो ये एन की वैल्यू आप मुझे 10 सेकंड में फाइंड करके बताओ कि एक कूलाम में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, और एक इलेक्ट्रॉन का इतना चार्ज है, तो 15 सेकंड मिलेंगे आपको ये बताने के लिए। हाँ भाई, अब देखो बहुत आसान है, अगर आप यहाँ पर इस वाली लाइन को आगे बढ़ाओ तो आप कहोगे 1 coulomb charge is equal to N into electrons charge की वैल्यू रख लो आप, तो 1.6 into ten to the power 19, therefore N will become इतने कूलाम, तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी 1 अपॉन 1.6, और टेन टू दी पावर 19 को मैंने ऊपर लिख लिया। अब मैंने कहा यार ऐसा करो, इसको आप लिख सकते हो टेन अपॉन सिक्सटीन।
फिर मैंने कहा अभी मैं इसको चार जीरो तीन जीरो और ले लिए, तो अट्ठारह में से तीन गए तो कितने बचे, नाइनटीन माइनस थ्री इज फिफ्टीन, कोई दिक्कत की बात नहीं। फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर से ट्वेंटी फाइव टाइम्स, फोर से twenty five times, twenty five into twenty five six twenty five, तो six point two five into ten to the power कितना आ गया ये, नाइनटीन में से तीन घटाए थे तो तुम्हारे सोलह आए थे, तुम लोग घटा घटा के मुझे निपटा दोगे। मैंने अठारह कहाँ बोला, ये आ गया मेरा six point two five into ten to the power eighteen. ये कोई मुश्किल कैलकुलेशन नहीं है, मतलब कोई भी कर सकता है। अगर मुझे ये डाटा याद करने की आवश्यकता कभी जीवन में पड़ी होती तो मैं यहाँ पर इसको लिखा रखा होता डायरेक्ट। मुझे नहीं लगता कि इसको याद करने की कोई खास, इसका वन अपॉन मतलब one upon E is your answer. ये बेटा टेन टू नाइनटीन है, पॉइंट हटाए तो टेन अपॉन सिक्सटीन तो ये बन ही गया था, तीन जीरो और हटाए नाइनटीन में से तो सिक्सटीन बन गया, और फिर सिक्स ट्वेंटी फाइव बना तो दो जीरो किसका दिए तो एटीन बन गया। इतना कैलकुलेशन अपने आप करो यार, ये सब थोड़ी कताई करेंगे, कैलकुलेशन तो आपको अपने आप करना ठीक है। तो भाइयों ये तो आप कर लेंगे, अरे कर लेंगे कि नहीं, ठीक है। तो अभी बात ये नहीं आ रही थी, अभी बात कुछ और है। चार्ज को किसमें नापते हैं, कूलम में, ठीक है। अभी मैंने कहा देखो अब मुझे किसको डिफाइन करना है, इलेक्ट्रिक करंट को, और मैं एक बात जानता हूं कि electric current is nothing but flow of charge. उससे मुझे कोई मैथमेटिकल स्टेटमेंट डेवलप करना पड़ेगा जिससे मैं इलेक्ट्रिक करंट को क्वांटिफाई कर सकूं, उसकी वैल्यू बता सकूं कितना करंट है ना। तो अभी मैंने कहा अच्छा देखो एक बात और समस्या है, अभी मैंने कहा यहां से मान लो पॉजिटिव चार्ज इधर गया, दो कूलाम चार्ज गया, यहां से निगेटिव चार्ज भी इधर गया टू कूलाम। अभी can you tell me is there any current through this region, current through this area, कितनी करंट बताएंगे अभी आप? तो आप कहेंगे यार ये तो जीरो है, जीरो का हो गई यार ऐसे। तो आपने कहा चार्ज ही नहीं गया ना इस तरफ से उस तरफ, गया क्या? आपने कहा जितना प्लस गया उतनी माइनस गया ही नहीं, इसका मतलब अरे ये दोनों एक साथ गए तो जीरो चार्ज हो गया, तो जीरो चार्ज अगर इधर गया तो कहां करंट होगी, होगी निकलने का होगी। तो मैंने कहा यार देखो अभी थोड़ा करंट के बारे में सोचते हैं। अगर मैंने कहा इस वाले का चार्ज के चलने से करंट को मैंने पॉजिटिव लेना है इस डायरेक्शन में, तो इस वाले चार्ज की वजह से करंट को मैं क्या लूंगा, इस वाले वाला चार्ज इधर जा रहा है तो इस करंट को मैं लूंगा, या इसकी करंट इधर लूंगा, तो करंट को आई से लिख रहा हूं, तो इसकी करंट को किधर दिखाऊंगा, इधर दिखाऊंगा। मतलब in the direction of flow of positive charge अगर करंट आई दिखाओगे आप तो नेगेटिव चार्ज जिस दिशा में चल रहा होगा उसके ऑपोजिट करंट दिखाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब हमने इसको क्वांटिफाई और कर लेते हैं। इलेक्ट्रिक करंट की हम बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक करंट को हम बोलते हैं किसी भी रीजन से या एरिया से अगर हमें इलेक्ट्रिक करंट डिफाइन करनी है, it is, it is nothing but, it is nothing but charge, बोलो क्या होती है? Charge flowing per unit time, unit area नहीं है। चार्ज किसी भी रीजन से जितना चार्ज गुजरेगा एक सेकंड में, उसे उस रीजन से जाने वाली करंट कहेंगे। ठीक है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं। तो अभी हमने कहा भाई तो फिर तो ये अगर करंट को हम लिखते हैं किससे? आई से लिखते हैं। किससे लिखते हैं? आई से। और चार्ज पर यूनिट टाइम लिखना है तो अभी हमने I is equal to क्या लिख सकते हो? Q upon T. What is this Q? कि कौन सा चार्ज? टी सेकंड में फ्लो करने वाला चार्ज क्यू है। क्या है? टी सेकंड में फ्लो करने वाला चार्ज क्यू है। अब इलेक्ट्रिक करंट, अभी मैंने कहा फिर एग्जांपल देंगे, अभी ध्यान से देखना, बहुत अच्छे से देखना। अभी मैंने कहा कि मेरे पास मान लो ये ऐसे करके यहां से जा रहा है, यहां इस तरफ जा रहा है फोर कूलम पर सेकंड, और इस तरफ भी जा रहा है, इस तरफ जा रहा है minus four coulomb minus two coulomb per second. एक मैं आपको बात बताऊं, ये इसका यूनिट क्या होता है? चार क्यू का कूलम। क्या होता है भाई? कूलम। और टाइम का यूनिट क्या होता है बेटा? सेकंड। तो कूलम पर सेकंड को हम लोग किस नाम से पुकारते हैं? एम्पियर के नाम से पुकारते हैं। कूलम पर सेकंड को क्या लिखते हैं? एम्पियर। याद रहेगा? ठीक है। अब मैंने कहा अच्छा मुझे चलो बताओ कि करंट कितनी फ्लो कर रही है, करंट थ्रू दिस एरिया, इस एरिया से कितनी करंट फ्लो कर रही है? टू कूलम पर सेकंड, दो एम्पियर करंट फ्लो कर रही, कोई दिक्कत की बात तो नहीं। तो मैंने कहा चलो मैं देखता हूं एक बार। मैंने कहा देखो ये पॉजिटिव चार्ज है, इधर जा रहा है, तो पॉजिटिव चार्ज जिस दिशा में जा रहा होगा उस डायरेक्शन में उसकी वजह से एक करंट आएगी I one, और नेगेटिव चार्ज इधर जा रहा होगा उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में एक करंट आएगी आई टू। तो I one की वैल्यू कितनी बताओगे? फोर एम्पियर। आई टू की वैल्यू कितनी बताओगे? Two ampere. तो टोटल करंट कितनी बताओगे? टू प्लस फोर कितना होता है? Six ampere. ये बात समझ में नहीं आई। पॉजिटिव चार्ज जिस डायरेक्शन में जा रहा होगा उसी डायरेक्शन में उसके फ्लो रेट से आएगी करंट, नेगेटिव चार्ज के ऑपोजिट आती है। तो ये वाली करंट कितनी आएगी? Two ampere. ये वाली करंट कितनी आई? Four ampere. तो टोटल करंट कितनी आई?
Six ampere. अरे भाई नहीं हो पाएगा, पक्की बात है। क्या बेटा, ये माइनस टू एम्पियर इधर है तो इधर टू एम्पियर हुई, ठीक है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं, ठीक है। एक और करो, four plus four coulomb per second minus three coulomb per second, इनके बीच का एंगल है 90 degree. Current flowing through this area, जल्दी से बताएँ कितनी करंट फ्लो करेगी इस बार? 90 डिग्री है, ये ध्यान रखना, ना हो पाएगा। तो अभी इस वाले वायर की, इस वाले चार्ज फ्लो की वजह से करंट कितनी आई? Plus four ampere. इस वाले की वजह से करंट कितनी आई? Minus three ampere. तो टोटल करंट कितनी बताओगे? इसको वेक्टर सम मत कर देना, ये कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है? स्केलर। इसमें बस ये इंपॉर्टेंट है कि ये इधर से इधर कितना गया चार्ज इन टोटलिटी। तो आपने कहा प्लस फोर और माइनस थ्री दोनों गए इधर, तो हमने कहा एक गया है, इसका मतलब वन कूलम पर सेकंड चार्ज इस जोन से इस जोन में ट्रांसफर हुआ। तो इस बात को अगर आप मैथमेटिकली देखोगे तो आप कहोगे यहां से चार्ज जब इस रीजन को पार किया तो वो कितना था? One coulomb per second only effectively. तो आप कहोगे करंट कितनी बताओगे? अब यहां एंगल वेंगल देखिए आपको कंफ्यूज करेगा, कंफ्यूज ना होना। तो कितनी करंट? वन एम्पियर पर सेकंड तो नहीं, नहीं नहीं नहीं, ये सब नहीं चलेगा। समझ में आ रही है बात? अच्छा, करंट को किसमें नापते हैं?
हम्म, एम्पियर में नापते हैं। और चार्ज को, ठीक है, करंट आपने फ्लो होती हुई देखी है कभी? कहाँ देखी? कभी आपने वाटर करंट को देखा है? पानी बहते हुए पानी को देखा है? कहाँ देखा? नदी में देखा है? धीमे धीमे बह रहा था कि तेज? धीमे धीमे बह रहा था। तेज बहता हुआ पानी कभी नहीं देखा? तुम्हारे यहाँ देखा है? इनके यहाँ तेज बहता है पानी, है जी? पहाड़ों में बताना है तेज बहता है। कभी पहाड़ों में नदी नहीं देखी आपने? है जी? कहने लगे देखी है लेकिन वो सूखी थी। तो पानी बहने का वजह क्या है? हाँ, नेचुरली पानी क्यों बहता है? मतलब नेचर में भी पानी कभी आपने देखा होगा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में बहता है। ऐसा क्या क्या खास बात देखी आपने पानी के बहने की वजह? जो आपको बहता हुआ दिखता है पानी, आप ये डिसाइड कर सकते हो कि पानी कहाँ से कहाँ बहेगा, देख के बता सकते हो? दो जगहें बताएंगे तो। जैसे मैंने आपसे कहा कि ये एक पहाड़ है यहां पर, अब मैंने पानी को यहां पर मान लो गिराया, यहां पर मेरा वाटर टैंक फूटा, यहां पर वाटर गिराया गया, तो पानी इधर बहेगा कि इधर बहेगा? ये कैसे पता आपको? तो आपको पता है पानी के बहने का जो वजह है वो कुछ है वजह। अगर मान लो किसी ने कहा ए एक पॉइंट है और बी एक पॉइंट है, तो आप कहोगे पानी हमेशा किधर से किधर जाएगा? ए टू बी जाएगा। अरे जाएगा कि नहीं? ए से बी पानी को जाना होता है। तो इसके बहने की वजह कौन है? कुछ डिफरेंस है इन दोनों में, ए और बी पॉइंट में क्या डिफरेंस है, क्या खास बात है ए की जिसकी वजह से बी की तरफ पानी बहता है? ए की हाइट ज्यादा है और बी की हाइट क्या है? कम है। तो इन दोनों में हाइट का एक डिफरेंस है और हाई पॉइंट से लो पॉइंट की तरफ वाटर करंट जनरेट होगी, होगी, ठीक है। तो अभी मैंने कहा वाटर करंट अगर है तो उसके पीछे की बातें तो हमने नेचर से सीख ली। वाटर करंट का हमें वो नेचुरल फैक्ट चूंकि बचपन से दिखाई दे रहा था, क्या लिखा मैंने यार, वाटर करंट। अगर वाटर करंट की कोई बात करता तो मैंने कहा वो नेचुरल है, हमने देखा है, इतना ऑब्वियस है कि हमने कभी सोचा ही नहीं कि अच्छा ऊंचाई से नीचाई की तरफ पानी जाता है, हाइट का डिफरेंस है ना। अब हमने कहा ये वाटर करंट का तो बात क्लियर हो गई। अब हमने ये बताओ कि भैया इलेक्ट्रिक करंट क्यों फ्लो करती है?
इलेक्ट्रिक करंट क्यों फ्लो करती है? तो अभी हमें थोड़ा सा चार्ज की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में पता होना चाहिए। अच्छा बताओ, लाइक चार्जेस के बारे में क्या कहना चाहते हैं? लाइक चार्जेस अट्रैक्ट और repel? Repel. Like charges repel. और अनलाइक, इसका मतलब, मतलब अगर एक पॉजिटिव चार्ज को एक पॉजिटिव चार्ज के पास रखा जाएगा तो, तो वो पॉजिटिविटी का अपोज करेगा और ये कहेगा मैं तुम्हें पसंद नहीं करता, तुम मुझे पसंद नहीं करते, वो एक दूसरे को पसंद नहीं करते, सब एक दूसरे से दूर भागते हैं। हैं? ओ। और पॉजिटिव निगेटिव, हाँ, अगर एक पॉजिटिव निगेटिव में अट्रैक्शन होता है, negative positive, negative negative repulsion, positive positive repulsion, positive negative attraction, इनमें अट्रैक्शन होता है। ये चार्ज की एक प्रॉपर्टी होती है, बहुत ही बढ़िया बात है। ठीक है, जाग रहे हो तो अभी देखो क्या है, जिस तरह से, किस तरह से जी, जिस तरह से वाटर करंट, वाटर करंट क्या है, उसका वजह क्या है, difference in height, difference in height, इसका कारण कौन, वाटर करंट का रीजन, रीजन। और अगर कोई इलेक्ट्रिक करंट का रीजन पूछेगा तो क्या बताएँगे हम, डिफरेंस इन। आपने कभी बैटरी यूज की है? कितने वोल्ट की? 1.5 वोल्ट की बैटरी। ये मेरे इसमें लगी है 1.5 की वोल्ट की बैटरी, ये दिख रहा है? देखो दिखाना मत, कहने लगे भाई साहब दिखाना मत। टॉर्च देखिए, टॉर्च, टॉर्च में बैटरी लगी होती है, कितने वोल्ट की बैटरी होती है? कहने लगा ऐसे हम थोड़ी मतलब कहने भाई साहब वैसे बैटरी देखते फिरेंगे, हमको तो बैटरी और टॉर्च उसमें सेल लगा के बैटरी लगा के पूरा प्रॉपर दिए तो फिर हम बटन दबाते रहते हैं ऐसे ऐसे। इसके आगे अपने को कोई टेंशन नहीं है लाइफ में। है कितने वोल्ट की बैटरी? 1 पॉइंट। और जो घरों में इन्वर्टर में बैटरी रहती है वो कितने वोल्ट की रहती है? वो तो ज्यादा होती है। कहने लगे वो बहुत बड़ी रहती है, उसका तो वैसे क्या बताएँ आपको कितने वोल्ट की रहती है।
हैं? अच्छा, जो कार में बैटरी लगी रहती है वो कितने वोल्ट की होती है? 12 वोल्ट। वो भी ऐसी ही रहती है। लेकिन अब उसको क्या करते हैं, उसमें एक डिवाइस लगाते हैं जिससे वो उसका वोल्टेज 220 पर ले आती है, जिसको कहते हैं इन्वर्टर, 220। खैर वो अपन बात की बात है, लेकिन एक बात ये बताओ कि बैटरी आपने अगर देखी है तो उसमें क्या लिख, कितने वोल्ट की होती है वो? कितने वोल्ट की होती है? 1.5 वोल्ट की होती है। आपके घर में बिजली कितने वोल्ट पर आती है भाई? 220, 240, 220 वोल्ट पर आती है हमारे यहाँ। हमारी घर में जो पेंसिल सेल होते हैं वो कितने वोल्ट के होते हैं? 1.5 वोल्ट का पेंसिल सेल होता है। इसमें ये वोल्ट क्या है? इसमें ये 220 वोल्ट में वोल्ट क्या है? चार्ज तो कूलाम में नापते हैं यार, ये वोल्ट क्या है? 1.5 वोल्ट की बैटरी, पेंसिल बैटरी को ऐसे पकड़ सकते हो आप दो अंगूठे और उंगलियों के बीच में, लेकिन आप ये 220 वोल्ट के इलेक्ट्रिक करंट जो आती है उसका पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल ऐसे पकड़ना, फिर आप कभी जीवन में कुछ पकड़ने लायक ना रहोगे, है ना? अरे इलेक्ट्रिक करंट लगी है, कभी झटका लगा बिजली का, 220 वोल्ट होता है वो, हल्का सा छुआते ही आदमी फिर 4-5 दिन तक तो वो स्विच भी नहीं दबाता, वो इतना डर जाता है। तो ये जो वोल्टेज है वो कारण है किसका? इलेक्ट्रिक करंट का। क्या नाम है ये? ये जो वोल्ट आप लिख रहे हो, ये जितना ज्यादा वोल्ट होगा उतनी ज्यादा करंट फ्लो करेगी। अब आपको समझ में आ गया। 1.5 वोल्ट वाली बैटरी से आप ऐसे पकड़ लेते हो, थोड़ा मोड़ा करंट उसमें आ रहा होता है आपको पता भी नहीं चलता, आप कहते हैं ये तो बेकार बैटरी है, बताया जीप में लगा लो। भाई साहब बहुत यार गरीबी आ गई मतलब। हाँ सच कह रहा है, लेकिन वो, लेकिन हर एक बैटरी को जीप से चेक ना कर लेना। कहने लगे भाई साहब बस एक बार चेक किया था, अब आज से जीप काम करना बंद कर दी है। ठीक है, तो क्या बेटा, हमारे बॉडी के अंदर जो भी आपके दिमाग से इंफॉर्मेशन बॉडी को जा रही, बॉडी से इंफॉर्मेशन दिमाग को जा रही, वो कहाँ से जा रही? इलेक्ट्रिकल पल्सेस ही तो है वो। हाँ जी ठीक है। अच्छा सुन तो लो, ये जो वोल्टेज है ये है क्या? ये तो किसी चीज का यूनिट है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है डिफरेंस इन पोटेंशियल।
पोटेंशियल समझते हो? पोटेंशियल एक जनरल वर्ड है, क्षमता जैसा कुछ फील करा था, कितना पोटेंशियल है कहने लगे आपके अंदर, आज देख लिया जाएगा। तो अभी हमने कहा इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करानी है किसी को, तो हम कहेंगे भैया जिन दो पॉइंट के बीच में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करानी है, ये दो पॉइंट देखना इधर सुनना ध्यान से। मान लो आपने ए और बी के बीच में क्या कर रखा है, एक बल्ब लगा रखा है, ये तार से ऐसे क्या लगा रखा है, बल्ब लगा रखा है। अब हमने कहा इसमें मैं करंट फ्लो करानी है, तो मैंने कहा भाई साहब ऐसा करो, पहले इन दोनों के बीच में एक क्या करो, एक बैटरी लगाओ। अब ये आपने बैटरी लगा दी। अब ये जो बैटरी में से मान लो 1.5 वोल्ट की बैटरी लगाई, ये बैटरी क्या कर रही, इन दोनों पॉइंट के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट कर रही, इसका पोटेंशियल हाई कर रही, इसका इसका पोटेंशियल सॉरी हाई कर रही, इसका पोटेंशियल लो कर रही। कौन? ये बैटरी 1.5 वोल्ट की है। तो अभी उसने कहा कि अगर इस पॉइंट का पोटेंशियल वीबी है और इस पॉइंट का पोटेंशियल वीए, पोटेंशियल को किससे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा? वी से। तो अभी हम कहेंगे कि जो वीबी का पोटेंशियल है और वो वीए के पोटेंशियल से कितना ज्यादा हो गया, 1.5 वोल्ट। दिस पोटेंशियल, इन दोनों के पोटेंशियल अलग अलग है, इसका पोटेंशियल ज्यादा है, इसका पोटेंशियल कम है, इनके बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, potential of what? Potential of flowing current, potential of flowing current. इसको अब ये पोटेंशियल शब्द का पोटेंशियल जनरल मीनिंग ही है, लेकिन यहां पर किस रेफरेंस में ले रहे हैं? करंट फ्लो कराने का पोटेंशियल किसका ज्यादा? आपने कहा बी का ज्यादा, ए का कम। तो बी कहेगा अब हम करंट फ्लो कराएंगे आई से, आई से पूरे तार में आई से, बी से ए की तरफ, और ए का पोटेंशियल ज्यादा होता तो आप कहते, फिर कहता ए कहता कि अब हम कराएंगे, इधर की तरफ जाएगी करंट। तो इसका मतलब है करंट फ्लो का कारण कौन? पोटेंशियल डिफरेंस। अगर आपने बैटरी ना लगाई होती, अगर आपने बैटरी ना लगाई होती तो इस पॉइंट का पोटेंशियल और इस पॉइंट का पोटेंशियल होता सेम। दोनों कहते हैं यार क्या करें भाई, सब बराबर के हैं इसलिए अपन लड़ेंगे नहीं आपस में। अगर कमजोर होते आप तो बहुत मारते हम आपको, लेकिन अपन बराबर के हैं इसलिए आज लड़ाई नहीं करेंगे, है ना। तो अभी ए का पोटेंशियल, बी का पोटेंशियल आपने ज्यादा कर दिया और ए का पोटेंशियल करंट फ्लो कराने का आपने कम कर दिया, तो करंट कहां से कहां फ्लो करेगी? बी से ए की तरफ करंट फ्लो करेगी। कोई दिक्कत की बात है? नहीं करेगी, करेगी। यहां तक समझते हैं आप लोग बात। तो व्हाट इज पोटेंशियल डिफरेंस? हाँ, पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहते हैं इसको। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मतलब तो potential of flowing current from one place to another place. अब एक अब लेकिन वो पोटेंशियल डिफरेंस होना चाहिए तब फ्लो करेगी। अगर मान लो आपने कहा कि यहां पर एक पॉइंट है ए और यहां पर आपने इसके बीच में ऐसे करके एक बल्ब लगाया और आपने कहा भाई साहब ये बी है, मैंने कहा यार ये 10 वोल्ट इसका पोटेंशियल है और 10 वोल्ट इसका भी पोटेंशियल है, तो मैंने कहा बताओ करंट फ्लो करेगी? आप कहोगे मजाक चल रहा है, कहने लगे ये तो कहेंगे भाई साहब। अभी मैंने कहा इसको मैंने कर दिया 40 वोल्ट, अब करंट फ्लो करेगी? आपको आप पक्का करेगी ए से बी या बी से ए? ए से बी करंट फ्लो करेगी, तो करंट ऐसे फ्लो करेगी। करंट फ्लो का मतलब फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज। लेकिन ये मान लो आपने कहा मेटल कंडक्टर वायर है, मेटल वायर है, मेटल वायर में करंट किससे फ्लो करती है? इलेक्ट्रॉन से केवल। क्यों प्रोटॉन से क्यों नहीं करती? अरे प्रोटॉन न्यूक्लियस के अंदर बैठे रहते हैं, है ना, लेकिन इलेक्ट्रॉन फ्री होकर के टहलते हैं। तो इलेक्ट्रॉन से, अभी सुनो मेरी बात, बोर्ड पर नजर, इस पॉइंट का पोटेंशियल रखा कितना, इस पॉइंट का पोटेंशियल कितना रखा, करंट कहां से कहां फ्लो की, 42 ए से बी। फ्लो कौन सा चार्ज कर रहा है यहां पर सच्चाई में? नेगेटिव चार्ज, तो वो ए से बी जा रहा होगा या बी से ए जा रहा होगा? बहुत ही बढ़िया, यहां पर इलेक्ट्रॉन ऐसे जा रहे हैं ऑपोजिट टू, और इलेक्ट्रॉन के ऑपोजिट करंट मानी जाएगी। तो आपने कहा करंट ए से बी जा रही है, और सच में कौन चल रहा है? इलेक्ट्रॉन बी से ए जा रहे हैं। कोई दिक्कत की बात तो नहीं। चलो नोट कर ले इसको। हाँ जी, अब चल देखो, अभी आपको एक बात समझ में आ गई, पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है वो किस बात का कॉज है, क्या करता है पोटेंशियल डिफरेंस है जी, कौन सी करंट फ्लो कराता है? Water current. Electric potential difference, जिसको शॉर्ट में हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस बोल देते हैं, वो क्या रिप्रेजेंट करता है? कितना करंट फ्लो कराने का उसका पोटेंशियल है। अब देखो, जैसे मान लो मैंने कहा मेरे पास एक ये यहां पर मैंने कहा एक ऐसे वायर ले लिया, ठीक है। अभी मैंने कहा इस वाले पॉइंट को नाम दे दिया मैंने ए, इस वाले पॉइंट का नाम दे दिया बी, कोई दिक्कत की बात तो नहीं। अभी मैं कहूंगा कि भाई साहब इसको मैंने मान लो एक ऐसे बैटरी से जोड़ा, ये बैटरी का सिंबॉलिक डायग्राम है, इसमें आपको कोई समस्या तो नहीं, पक्की बात। अभी मैंने कहा इसका जो बैटरी है ये वी वोल्ट की बैटरी है, इसका क्या मतलब है, किसका पोटेंशियल ज्यादा है, ए का या बी का?
ए का बैटरी लगा दी ना ये, तो बैटरी पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट करेगी, तो ए का ज्यादा होगा पोटेंशियल या बी का ज्यादा होगा? तो मैंने कहा अगर ए का पोटेंशियल बी के पोटेंशियल से ज्यादा है तो कितना ज्यादा है? तो आपने कहा जो आपने लगाई थी वी वोल्ट की बैटरी, तो वी ज्यादा है, V A is more than V B by V. अब सुनना ध्यान से, बहुत अच्छे से समझना, ठीक है। अभी मैंने कहा मेरे को ये फोटो किसी ने उड़ा दी, ये फोटो क्या हो गई, ये फोटो गायब कर दी उसने, मुझे सिर्फ ये दिखाया इतना पार्ट, और उसने यहां का पार्ट इधर का छुपा दिया, ठीक है। उसने कहा भाई साहब ये वाला जो पॉइंट है ये हाई पोटेंशियल पर है, और ये वाला पॉइंट बी वाला पॉइंट जो है वो कैसा है, लो पोटेंशियल पर है, ठीक है। उसने कहा इन दोनों में से ए हाई पोटेंशियल पर है और बी लो पोटेंशियल पर है। उसने कहा ऐसा करो आप मुझे जरा बताओ ये V A minus V B find करना चाहते हैं हम। तो मैंने कहा अब इसको डिफाइन करना है, तो पोटेंशियल डिफरेंस डिफाइन करना, ध्यान से सुनना, ठीक है। अभी मैंने कहा कि अगर अभी अगर मान लो यहां पर मैं पॉजिटिव चार्ज छोड़ूंगा तो पॉजिटिव चार्ज इधर फ्लो करेगा ए टू बी, और नेगेटिव चार्ज किधर फ्लो करेगा, बी अपने आप चलेगा। हाई पोटेंशियल से करंट बी की तरफ अपने आप जाएगी, जाएगी कि नहीं? मैंने उल्टा काम किया। कौन सा काम? उल्टा काम किया। एक आदमी की पत्नी इलाहाबाद में गंगा नदी में डूब गई, ठीक है। उसने उसको खोजना शुरू किया और जो खोज शुरू की गई वो इलाहाबाद से लेकर हरिद्वार तक खोजा गया उसको, वो नहीं मिली। क्यों नहीं मिली? वो बनारस चली गई होगी। उस आदमी को समझाया गया कि तुम अपनी पत्नी को गलत डायरेक्शन में खोज रहे हो, तुम्हें इधर जाना चाहिए था, नीचे की तरफ, पानी बह के नीचे की तरफ जा रहा। बोले तुम नहीं जानते, मेरी पत्नी हमेशा उल्टे काम करती है, <laughs> इसलिए मैं इधर ढूंढ रहा हूं। ठीक है चलो, अभी यहां पर जो है शिवानी तेरे को समझ में नहीं आया? नहीं समझा, लेकिन मैं बनारस और हरिद्वार में कंफ्यूज हो गई कि कौन कहां पर है। ठीक है, अभी ध्यान से देखना, अगर यहां अभी मैं देखो क्या किया गया, यहां पर एक क्यू चार्ज को पकड़ा गया, इस क्यू चार्ज को किसी से कहा कि इसको खींच के ए पर लेके आ, उल्टा। वो कहने लगा यार काहे लगे पड़े हो, इसको यहां से छोड़ दे, यहां अपने आप चला जाता, और यहां से यहां लाने की जरूरत क्या है आपको? हमने कहा नहीं तुम लेके चलो। उसने कहा बहुत काम करना पड़ेगा भाई साहब, ये इधर ऑपोजिट ले जा रहे हो आप, हाई पोटेंशियल पे ले जा रहे हो चार्ज को। तो हमने कहा चलो तुम चुपचाप लेके चलो। वो यहां से यहां तक लेके मैंने कितना काम किया? उसने कहा मैंने काम किया डब्ल्यू।
नहीं समझे बात को? अगर आप ऐसे सोचो कि यहाँ से पानी नीचे बह रहा है, ऐसे वाटर फ्लो कर रहा है, और आपसे कहा जाए कि एक यहाँ पर जो है 10 लीटर वाटर टैंक लो और इसको यहाँ ले जाओ, तो आपको काम करना पड़ेगा ना, उल्टा जाओगे तो। तो आपने कुछ काम किया डब्ल्यू, है ना। इसी तरह से मैंने आपसे कहा कि हाई पोटेंशियल पॉइंट था मान लो ए, लो पोटेंशियल पॉइंट था मान लो बी, और मैंने कहा क्यू चार्ज को, क्यू कूलम चार्ज को यहाँ से बी से ए पर ले जाओ, तो उसने जो एजेंट था जिसने जो इसको लेके गया उसने कितना काम किया, डब्ल्यू जूल। कितना काम किया, डब्ल्यू जूल। और कितना चार्ज ले गया था वो, Q coulomb, Q coulomb charge ले गया था, डब्ल्यू जूल काम करना पड़ा उसे। तो मैंने कहा अब देखो हम तुमको एक बात बता देते हैं, तुम इतना कर लियो, बहुत अच्छे आदमी हो, तो ए का पोटेंशियल और बी के पोटेंशियल को डिफरेंस आएगा वो डब्ल्यू अपॉन क्यू के बराबर आएगा, और इसकी वैल्यू होती है, ये है जूल और ये कितना है कूलम। और जूल पर कूलम को क्या कहते हैं, जूल पर कूलम को क्या कहते हैं, वोल्ट। समझ गए बात है जी? हाँ, तो अभी अगर कोई बोले what is potential difference between two points, नहीं वर्क डन का का वर्क डन, वर्क डन क्या कहने लगे, वो साइकिल चलाए थे जो उसमें वर्क डन हुआ था वो वाला वर्क डन ले लो, और चार्ज वो कहने लगे जो सा भी तुम्हारे पास जहाँ भी उठा लेना। Potential difference between two points is what? What is potential difference between two points? It is equal to work done per unit transfer of charge from point B to point A. फिर से सुनना, potential difference between point A and B, मैं कुछ कुछ लिखता जाऊँगा। पोटेंशियल डिफरेंस, ये आपको डेफिनेशन लिखने की आदत डालनी पड़ेगी, आपके दिमाग में ओरिजिनल सिचुएशन है लेकिन आप उसे शब्दों में नहीं लिख पा रहे, तो ये आपका फॉल्ट है। आप सारी चीजें हर बार नहीं रटोगे, आपको एक बार चीज समझ में आ गई फिर उसको आपको अपने प्रॉपर वर्ड्स में लिखने की भी आदत डालनी पड़ेगी। Potential difference between two points A and B define कर रहे हो आप, क्या डिफाइन करोगे? It is equal to flow नहीं, work done in carrying from B to A, unit charge from B to A बोलो भाई। अगर आपने वर्क डन बोला, इसको इसके डब्ल्यू के बराबर बोला, तो क्यू वन रखना पड़ेगा आपको, तभी ये डब्ल्यू के बराबर आएगा, ठीक है। या फिर आप बोलो कि potential difference between point A and B is equal to ratio of Work done and charge Q which we carry from point B to point A. ठीक है, आपको अपनी डेफिनेशन अपने शब्दों में बहुत अच्छे से लिखने की आप एक दो बार कोशिश करोगे, आप अच्छी डेफिनेशन लिखना सीख जाओगे। डेफिनेशन लिखने की प्रैक्टिस करनी पड़ती है। सब पहले कॉन्सेप्ट पूरा समझ लिया, फिर उसको पूरा स्पेसिफिक वर्ड्स में लिखने की आदत डालोगे, बहुत बढ़िया डेफिनेशन लिखो, किताब जैसी एकदम, है ना। ठीक है, तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या हुआ ए और बी के बीच? वर्क डन, क्या work done, work done per unit charge transfer. हाँ, जल्दी बोलने की जरूरत नहीं है, बहुत आराम से लिखो। Ratio of work done B to, कितना चार्ज, देखो पर यूनिट बोलोगे तो फिर work done is equal to change in potential difference. तो इफ यू आर ट्रांस, ऐसे भी बहुत आराम से बहुत सिंपल शब्दों में बोलो, the potential difference between point A and B is equal to work done in transferring unit charge from A. खत्म हो गई। इसको आपको अपनी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसको लिख के देखना। आप, आपने अगर पांच छह बार ऐसी डेफिनेशन लिखी बिना रटे समझ के, तो फिर समझ लो आप फिजिक्स में सारी डेफिनेशन याद कर लोगे, क्योंकि समझ में तो आ जाएंगी। लिखते समय रट्टा वाला काम होता है, वो नहीं चाहिए हमको, वो प्रैक्टिस वाला चाहिए, ब्रेन स्टॉर्मिंग, उसकी आदत डालोगे वो करने लगोगे। ठीक है, अभी मैं एक सवाल दे रहा हूं आपसे, potential work done in two coulomb transfer of charge between two points is 50 joule. What is potential difference between points? जल्दी बताएं। हाँ जी, तो आप लिखोगे potential difference delta V is equal to W upon Q. W की वैल्यू 50, Q की वैल्यू तो कितना आ गया 25 वोल्ट। कोई घबराने की बात तो नहीं, पक्का एकदम सीधा सीधा सा है। अच्छा जी।
ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, जागते रहना। यहां पर करंट फ्लो कर रही है टू एम्पियर, ठीक है। इसका पोटेंशियल है बीस वोल्ट और इसका पोटेंशियल है पांच वोल्ट। कितना potential? पांच volt. Work done Q flowing in ten second from A to B, पहला पॉइंट। दूसरा point, work done by electric current source in ten second. तीसरा point, power of electric current source. बताओ पहला पॉइंट, कितना चार्ज फ्लो करेगा दस सेकंड में? है कितना चार्ज? तो अभी आपको पता है Q is equal to क्या होता है, Q upon T is equal to क्या होता है भाई? I। अरे होता है कि नहीं? तो Q की वैल्यू कितना बताएंगे आप? I into T. T की वैल्यू आपको दी गई थी दस और I की वैल्यू आपको दी गई थी टू, तो कितना चार्ज फ्लो कर गया? बीस कूलम। बहुत ही बढ़िया, तो ये आपने लिख दिया बीस कूलम। अब मैंने कहा work done by this current source in दस सेकंड में कितना वर्क होगा? तो आपने कहा भाई साहब देखो दस सेकंड में कितना चार्ज ले गए? बीस कूलाम। पोटेंशियल डिफरेंस पता है क्या आपको? तो अभी आप कहोगे जो डेल्टा वी होता था, डेल्टा, अरे रे, delta V potential difference W upon Q होता था कि नहीं? डेल्टा वी पता है कि नहीं आपको? डेल्टा वी को कुछ लोग कई बार वी से भी लिख देते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस ऐसे, तो हमने कहा लिख दो हमको क्या, तो जल्दी बताओ वर्क यार।
तो आपने लिखा W is equal to Q into V कर दो। पोटेंशियल डिफरेंस कितना है? 15, 20 माइनस 5 कितना होता? 15। तो W अपॉन Q था 20, V था 15, W की वैल्यू 3300 जूल। क्या बात है। और मैंने कहा पावर बताओ इसकी, तो W अपॉन टाइम से बता दोगे। W क्या था? Q into डेल्टा V था। ये क्या था? W क्या था? और Q अपॉन T क्या था? I। और डेल्टा V को कई बार लोग किससे लिख देते हैं? तो पावर का फॉर्मूला क्या आ गया? किसकी पावर है? जिसकी करंट है और जिसका पोटेंशियल डिफरेंस है उसी की है, है ना? कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? कर लेंगे, कहने लगे ये सब तो हम कर लेंगे। ठीक, बढ़िया है। ठीक है। अच्छा अब देखो, पहले मैं आपको कुछ चीजें दिखा देता हूं। बैटरी हमारे यहाँ चीजों को एज इट इज नहीं बनाते, क्या करते हैं, सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो अभी आप जल्दी बताना, मैं कुछ कंपोनेंट बताऊंगा आपको और आप मुझे बताना। आ, मैं सिंबल बना देता हूं, आप पहचान के बताना ये क्या है, कोशिश करना अपनी तरफ से। ठीक है, तो मैंने ये बनाया, ये क्या है भाई? अरे गजब, ये बैटरी मैंने इसका नाम लिख दिया, है ना। इसको वैसे हम लोग सेल भी कहते हैं। और अगर मैंने मान लो सिंबल ऐसे बना दिया तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ बैटरी है, कॉम्बिनेशन हो गया बैटरीज का, बिल्कुल सही कहा। सिंगल सेल बैटरी भी बोल सकते हो, जैसे ये सिंगल सेल बैटरी, ये मल्टीपल सेल बैटरी है, तो मतलब ठीक है, चलेगा। कुछ लोग इसको सिर्फ सेल बोलना पसंद करते हैं, ठीक है, इसमें ज्यादा इश्यू नहीं है। अच्छा, ये किस चीज का सिंबल है? ये कहलाता है भाई, ये सिंबल आप याद रखना, ये रेजिस्टेंस का सिंबल है। ये रेजिस्टेंस आपने कभी देखा है अपने जीवन में? बल्ब का फिलामेंट अगर आप देखोगे तो वो एक रेजिस्टेंस है, है ना। हीटर वायर जो होता है रूम हीटर में या कुकिंग हीटर में जो वायर जलता है लाल रंग का, वो रेजिस्टेंस है। ठीक है, रेजिस्टेंस को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? कैपिटल आर से। ठीक, अच्छा जी, अभी मैंने कहा कि मेरे पास ये इस तरह का, ये किस चीज का सिंबल है? ये ओपन स्विच का सिंबल है। हाँ, अगर आपने इसको ऐसे बना दिया।
अगर मैंने आपसे कहा कि भाई अभी ये, ये किस चीज का सिंबल है, क्लोज स्विच का मतलब समझ में आता है आपको? इसका मतलब है क्या है कि अगर मान लो अभी आपने यहाँ से ऐसे यहाँ पर एक फिलामेंट लगा के बल्ब है मान लो, और ये बैटरी लगाई है आपने, तो अगर आपने इसमें ये डॉट लगा रखा है, इसका मतलब ये होता है कीज लगती हैं, ये यहाँ से इसमें की टच होगी अंदर जाके, सिंबॉलिक बनाया गया है, इसके अंदर ऐसे एक इस तरह की की को इंसर्ट कर देते हैं, तो ये जैसे इसमें टच होगी अंदर जाके तो ये दोनों टर्मिनल को जोड़ देगी, दोनों किनारों को तार के जुड़ जाएँगे ये आपस में, तो करंट फ्लो कर जाएगी। तो इसको क्या कहेंगे, ये किस चीज का सिंबल हो गया? क्लोज्ड स्विच का। क्लोज स्विच का मतलब स्विच ऑन या ऑफ? ऑन। ये क्लोज स्विच का सिंबल हो गया, इसमें कोई घबराने की बात नहीं। अच्छा, ये वाला सिंबल किस चीज का है जी? ओपन स्विच। क्या बात है यार, आप लोगों को सब पता है। अच्छा, ये ऐसे करके सिंबल बनाते हैं, ये किस चीज का सिंबल है? बल्ब का सिंबल है। अरे गजब। तो बस अब क्या है, अब कितने सिंबल बनाओगे, इतने ही तो होते हैं, और भी होते हैं। अमीटर भी होता है, बता रहे हैं यार, ये तो बहुत समझ। अमीटर एक नाम की चीज होती है, अमीटर से क्या नापते हैं? है जी, अमीटर से क्या नापते हैं? Current in wire, current in circuit. कितनी करंट तार में फ्लो कर रही है ये किससे पता लगेगा? अमीटर से। इसका सिंबल होता है ए, इधर प्लस इधर माइनस। और अगर एक होता है वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर क्या नापता है? पोटेंशियल डिफरेंस। इसका सिंबल होता है ये, ठीक है, बस इतना बहुत है। अभी अगर रेजिस्टेंस पर ऐसे एरो लगा दिया जाए, इसका मतलब क्या? वेरिएबल रेजिस्टेंस या रिहोस्टेट कहते हैं इसको। रिहोस्टेट मतलब वेरिएबल रेजिस्टेंस। हाँ, एक और तरीका भी है इनके पास, वो भी बता रहे हैं कि ऐसे करके इसमें ऐसे तार दिखा देते हैं, नहीं ऐसे नहीं, और एक फ्यूज भी होता है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे आते रहेंगे, धीरे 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 पढ़ते रहेंगे, ठीक है। चलो फिर ठीक है, आज यहीं तक कर लेते हैं और क्या, चलिए ठीक।